मस्कार दोस्तों मेरा नाम है रूतू और आप देख रहे हैं हमारी यूटूब चैनल टेग गुरू रूतू को तो भाई आज की हमारी इस वीडियो में मैं आपके लिए कैसा टॉपिक लेके आये हो जो दोस्तों बहुत से लोगों को ये परेशानी होती है कि भाई हमारे फॉन की बैटरी होती है वो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाती है हम अपने phone को दोस्तों बहुत ही 100% फुल कर देते हैं फिलहाल हमारे phone के 100% फुल बैटरी को भी दोस्तों 4 या 5 गंटे के अंदर लो हो जाना ही पड़ता है ऐसा क्यू होता है हमारे phone की बैटरी इतनी जल्दी आप लो क्यू हो जाती है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि आपको कुछ ऐसी गलतियों की वज़े से आप अपने mobile के अंदर कुछ ऐसी setting होती है जिसे आप on रखते हो और आपकी ऐसी छोटी मगर मोटी गलतियों की वज़े से आपकी phone की बैटरी होती है वो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाती है तो दोस्तों मैं आज की वीडियो में आपको mobile की ऐसी दो setting के बारे में बताऊंगा जिसे अगर आप off कर देंगे तो आपकी mobile की बैटरी की life हो दोस्तों थोड़ी बढ़ जाएंगी यानि उसकी life है वो दोस्तों जल्दी खत्मन नहीं होने वाली आप अपने phone की बैटरी को थोड़े और लंबे देर के लिए यूट कर सकते है तो दोस्तों कैसे होने वाला है आपको कौन सी setting है वो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हो वीडियो को बिना स्कीप कर करना सत्केर आओ भाई लाइक करें भीना कहीं मजाएगा चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हो तो दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हो कि वो मोबाल की कौनसी दो यसी setting है जिसे आपर आपको off करना होगा अगर आप अपने मोबाल की बैटरी को long time के लिए आप आपर यूज करना चाते है तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मोबाल के अंदर जो डेवलोपर आप्शन आता है इसे यहाँ पर आपको ओपन करना होगा ओपन करने के लिए आप अमने मोबाल के about fonts के अंदर चले जाए पर यहाँ पर दोस्तों मुझे MIUI वर्जन का option मिल जाता है तो simply मैं इसके उपर दोस्तों 8 बार टैप करूँगा तो मेरा developer option यहाँ पर open हो जाएगा यह दोस्तों अल्रेडी यहाँ पर open ही है तो चले मैं आपर आपको बता देता हूँ कि आपको इसके अंदर कौनसी setting को off करना होगा developer option के अंदर जाने के बाद यहाँ प open करके यहाँ पर आपको no background process कर देना होगा यह दोस्तों कौनसी process यहाँ पर सुरू रहती है तो आपके phone के अंदर दोस्तों जितनी भी application होगी वह आपके background के अंदर दोस्तों run होती रहती है यानि कि दोस्तों आपके background के अंदर आपकी phone के अंदर जितनी भी आपने application इस्ट यहां पर फ्रोसेस हो रही है उससे यहां पर आपको no-wayground process कर देना होगा तो आपकी बेग्राउंड आपके जो mobile की बेटरी वह दोस्तो और भी ज्यादा देर के लिए आप यूज कर पाएंगे अपने mobile को फासिंपली दोस्तों ये थी हमारी mobile की पहली setting उसके बाद दोस्तों देख लीते हैं आपको mobile के अंदर दूस्ती इस सेटिंग करनी है तो दोस्तों आप देखते होंगे कि आपके mobile के निचे की और तीन ही मिल जाती है तो उससे वो तीनों बटन के उपर आप देखते हों कि आप जब भी आप प्रेस करते हो तो आप पर vibration का option मिल जाता है अगर vibrate नहीं होता तो आप पर sound का option मिल जाता है अगर आप याप लॉक को off कर दे तो आपने display की अंदर आप अपने mobile को lock करते हो तो lock का जो sound होता है या फिर आप अपने mobile के अंदर dial pad के अदर type करते हो तो वो dial pad भी दोस्तो यहाँ पर vibrate होता है तो दोस्तो मैं आपको बता दू कि आपके mobile की बैटरी सबसे ज्यादा यापर, कौन, यापर सबसे ज्यादा बैटरी, किसकी वज़ए से यापर कम होती है तो आपके mobile के अंदर जो vibration होता है तो vibration की मदद से आपके mobile की battery होती है वो दोस्तो बहृत ही जल्दी कम होने लगती है दोस्तो अगर सो स्रीजी आपने यहाँ पर आपने मोबाल को दोस्तो वाइब्रेट मोर के उपर कर लेते हैं तो आपके मोबाल की बैटरी होती है वो दोस्तो बहुत ही जल्दी खत्म होने लगती है उसकी लाइफ टाइन होती है वो दोस्तो यहाँ पर कम होने लगती है कुछ भी काम के नहीं है, फिल भी दोस्तों हम इसे on रखते हैं, और इसी की वज़र से आपके mobile की बैटरी होती है, वो दोस्तों बहुत ही जल्दी कत्म हो जाती है, तो simply आप आपको tap sound, यानि आप जब भी display के उपर, आप हमने tap करते हो किसी भी menu के अंदर या पर जाने के लि लिए वो भी हमारे कुछ भी काम कर नहीं है, और या पर screenshot sound, तो दोस्तों या चारो option हमारे कुछ भी काम के नहीं, फिर भी हम इसे याप पर open रखते हैं, और हमारे जो mobile की बैटरी होती है, वो बहुत ही जल्दी आपर खत्म हो जाती है, तो simply चारो option को यापर आप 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 vibration on tap का option मिल जाता है, तो दोस्तों यापर भी आप इसे off कर लिजिए, प्रिकि आप आप जब भी आपने देख के उपर click करते हो, आप home key की दबाते हो, तो आपका phone जो vibrate होता है, उसी की वज़़े से आपके phone की battery तो भाई उसी की वज़़े से सबसे ज्यादा कम हो जाती है उसकी lifetime होती है, वो सबसे ज्यादा कम हो जाती है, vibration की वज़़े से, आपके mobile के जिसने भी ऐसे vibration के mode वो उसे आप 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 कर दीजिए, तो simply आप आपको और भी 2 option मिल जाते हैं, कि vibration on silent, यानि दोस्तों आप जब भी आपने phone को silent mode के उपर करते हो, तो वो vibrate होता होगा, त तो आपका phone जब भी vibrate होता है, तो आपकी phone की battery दोस्तों बहुत ही जल्दी खत्म होने लगती है, तब इसे भी आपर off कर लिजिए, तो simply यापर जो also vibrate call है, उसे भी आपको off कर लेना होगा, कि जब भी आपके पास यापर कोई भी call आती है, incoming, outgoing, तो आपका phone vibrate होता है, तो vibrate होने की वज़ा से दोस्तों phone की battery हो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाती है, तो आपके phone के अंदर जितने भी ऐसी vibrate mode है, यहापर जितने on है, उसे यहापर आपको off कर लेना होगा, तो दोस्तों यहापर आपको यह दो setting कर लेंगे, तो आपके phone की battery हो 100%, यह एक workable trick है, और अ दोस्तों आपकी battery 4 या 5 गंटे के अदर खत्म हो जाती है, तो दोस्तों फिलहाल वो 6 या 7 गंटे के लिए आप दोस्तों आप इसे अपने mobile के अंदर यूज़ कर पाएंगे, आपकी mobile की battery हो 2-3 गंटे ज्यादा चलेगी, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, आपको आज की video बहुत ही अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब ने किया, तो वीडियो के नीचे दिएगए सब्सक्राइब बटन को आप अपने हाथों से काला कर दीजिएगा, और साथ में बेल कि अप्सें को दबाना बिल्कुल मत बुलिएगा ताकि दोस्तों में आगे कोई भी ऐसी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नौटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप सबसे पहले ऐसी लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो जान सके तो चले दोस्तों मैं आज की वीडियो को यहीं तेक रखता हूँ मिलते हैं आप हमने आगेगी नेक्स्ट वीडियो में शुक्री आप सभी लोगों का बाइबाई